Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट maths tricks का वीडियो सीरीज का वीडियो लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें आज का जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं वो है दोस्तों how to find square root. जी हाँ दोस्तों, ये टॉपिक का आप लोगों को बहुत ही बेसब्री से इंतजार होगा। बहुत सारे कमेंट्स एंड, अ, इंस्टाग्राम पे मैसेजेस आए कि सर ये स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट्स के ऊपर कुछ वीडियो बनाइए maths tricks का। तो आज फाइनली आप लोग का ये जो डिमांड है वो पूरा करने के लिए आ गया हूँ। तो आज हम पढ़ने वाले how to find square root. फिर कभी और आपके लिए how to find squares वो सब के भी वीडियोस लेकर आ जाऊंगा, तो आप बस बने रहिए हमारे साथ। और एक चीज दोस्तों बता दूं दोस्तों कि हमारा जो maths tricks के वीडियो सीरीज है ऑलरेडी इसके पहले हमने और पाँच छह वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं। तो उसमें हम लोग how to simplify number with BODMAS, without BODMAS and V BODMAS, ये बहुत सारे वीडियोस इसके ऊपर बने हुए हैं। तो आप जाके H C F L C M के भी है तो आप जाके देख सकते हो। हमने अलग से प्लेलिस्ट भी तैयार कर रखा है इस पर्टिकुलर सीरीज का। लिंक, अ, जो है प्लेलिस्ट का वो हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप वहां से भी चेक कर सकते हो या फिर आप डायरेक्टली प्लेलिस्ट में जाके भी देख सकते हो, आपको मिल जाएगा। साथ ही मैं आपको बता दें कि हमारे seventh eight nine tenth standard का जो सिलेबस है हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुका है, चाहे, चाहे हम बात करें मैथ्स की, चाहे बात करें साइंस की। तो जो भी आपका डिमांड है, जो भी आप लेक्चर वीडियोस देखना चाहते हो आपके सिलेबस के हिसाब से महाराष्ट्र बोर्ड के, तो आप जाके देख सकते हो। हर एक चैप्टर इजीली अवेलेबल है, वहां पे हमने अलग अलग प्लेलिस्ट बना रखा है, सेवन्थ के मैथ्स की, एट्थ के मैथ्स की, ninth maths, tenth maths, science के भी सेम सब चीज का प्लेलिस्ट अवेलेबल है। तो बस आपको जाना है, ढूंढना है, जो भी पढ़ना है आराम से बैठ के पढ़ो और अच्छे से अच्छे कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर करो। वैकेशन में बहुत अच्छे से फायदा उठाओ दोस्तों, आपके स्टडी का ब्रेक बिल्कुल मत होने देना, स्टडी को कंटिन्यू रखना ताकि आप लोग का जो कंसेप्ट नॉलेज जो है वो हाई लेवल पे पहुंच सके। ठीक है दोस्तों, तो शुरुआत करते हैं इस वीडियो की, जो कि है हमारा trick video how to find square root. जैसे कि आपको कहीं ना कहीं कहीं आप चाहे स्कॉलरशिप की एग्जाम दो, ओलंपियाड दो, या फिर कोई भी आप नॉर्मल एक, अ, स्कूल एग्जाम क्यों ना दे रहे हो, मैथ्स के पेपर में आपको बहुत बार ऐसा होता है कि आपको किसी भी चीज का Square Root की जरूरत होती है। तो जैसा मैं हर बार बोलता हूं कि एटलीस्ट बीस तक के Square Root को तो आप लर्न कर लो, जो कि सिंपल होता है, आप लर्न कर सकते हो। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें एग्जाम में उस चीज का Square Root नहीं याद आता है, तो फिर क्या करें? Square Root याद नहीं आए तो खत्म, छोड़ दे उसको? नहीं यार, छोड़ना बिल्कुल नहीं। आपके पास एक ऑप्शन है, एक ट्रिक है हमारे पास, उससे आप Square Root कितने भी छोटे नंबर, कितने भी बड़े नंबर का निकालना सीख सकते हो। चुटकी बजाते ही फटाफट आपको आ जाएगा। तो ये ट्रिक मैं जो बताने वाला हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। सबसे पहले एक एकदम छोटा एग्जांपल लेके मैं समझाने की कोशिश करूंगा। Let suppose कि आपको कोई पूछता है कि इक्यासी का जो रूट है वो निकाल के दिखाओ। अब आपको सभी को पता होगा, डायरेक्टली आप बोल सकते हो कि सर इक्यासी का जो रूट आता है वो क्या आता है, नाइन आता है। ये आपको याद है इसलिए आप बोल पाए। लेकिन फॉर एग्जांपल कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनकी याददाश्त थोड़ी कमजोर होती होगी, या फिर उनको याद नहीं रह पाता होगा, या फिर उन्होंने याद नहीं किया होगा, तो घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। अगर आप नहीं भी याद करोगे तो भी चलेगा, बस याद करने से एक फर्क क्या रहेगा कि आपको अगर याद रहेगा तो आपने चुटकी बजाते लिख दिया, यानी एक सेकंड के अंदर आपने लिख दिया, और अगर आपको नहीं याद है तो आपको एटलीस्ट चार से पांच सेकंड देने पड़ेंगे, तब जाके आपका आंसर निकलेगा, लेकिन आंसर जरूर निकलेगा। तो ये मैं जो ट्रिक बताने वाला हूं ध्यान से देखना। सबसे पहले आपको करना है एक बॉक्स तैयार इस प्रकार से, ठीक है। बॉक्स तैयार करने के बाद जो भी नंबर है, जैसे कि रूट किसका निकालना है, 81 का निकालना है, तो वो नंबर यहाँ पे लिख लो, लिख लिया आपने। फिर इसको आपको डिवाइड करना है, जैसे कि आपने H C F L C M में निकालना सीखा था, जैसे कि आपको फैक्टर्स निकालना मैंने सिखाया था स्कॉलरशिप के वीडियो में, तो ये भी देख लेना स्कॉलरशिप की वीडियो ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया हमने दोस्तों, तो स्कॉलरशिप की वीडियोस भी जाके देख सकते हो फॉर सेवन्थ एट नाइन टेन सबके लिए कॉमन है। मैथ्स का वीडियो ऑलरेडी एक डाला था जिसमें हमने, हमने फैक्टर्स निकालना सिखाया था, तो वो भी जाके देख लेना, हम लोग ने वो भी अपलोड किया हुआ है कुछ ही दिनों पहले, ठीक है। चलो शुरुआत करते हैं यहाँ पे। तो 81 का रूट कैसे निकालोगे सबसे पहले, तो 81 का फैक्टर्स निकालना पड़ेगा। 81 के रूट निकालने के पहले आपको उसका फैक्टर निकालना पड़ेगा। कैसे फैक्टर निकालते हैं, 2 के टेबल में नहीं जाएगा, 3 के टेबल में जाएगा। तो थ्री, टू ज़ा सिक्स एंड थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, तो थ्री मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी सेवन करोगे तो एटी वन आ गया। फिर we know that कि थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन होता है, ये भी हो गया। फिर we know that कि थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है, ये भी कट हो गया। And we know that three one ज़ा थ्री होता है, ये कट हो गया, यानी कि लास्ट में वन आ गया, आपको स्टॉप कर देना है। अब क्या करना है, जब आपने वन ला दिया, यानी कि फैक्टर जब आपने निकाल लिए, तो फैक्टर निकालने के बाद आपको एक चीज ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको निकालना है Square Root. Square Root का मतलब क्या होता है दोस्तों, अगर आप ध्यान दोगे, Square Root नाम में ही क्या है दोस्तों, स्क्वायर। स्क्वायर का मतलब होता है टू, यानी कि इसकी जोड़ियां बनानी है। दो का मतलब क्या होता है, पेयर, यानी जोड़ी। तो आपको ये जो फैक्टर्स मिले हैं, तो जो नंबर सेम है उसके जोड़ियां बनाओ। तो ये तीन और ये तीन का एक जोड़ी बन गया, और ये तीन और ये तीन का एक जोड़ी बन गया, तो तीन के दो जोड़ी बन गए। तो किसके किसके जोड़ी बने, एक बना जोड़ी थ्री का, एक थ्री का जोड़ी बना, और दूसरा भी जो जोड़ी बना वो थ्री का बना। अब ये दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दो, three multiply by three is nine, तो आपका आंसर कितना आ गया, नाइन। तो देखो आपका यहाँ पे जो फैक्टर है, यानी कि सॉरी माफ कीजिएगा, जो Square Root है जो हमने ऑलरेडी नाइन बोल दिया था, आपने भी इसको सॉल्व करके नाइन जो है वो निकाल लिया। तो अगर आपको याद नहीं था कि इसका Square Root नाइन आना चाहिए, तो आपने इस तरीके से सॉल्व करके आपने निकाल लिया कि इसका आंसर कितना आया, नाइन आया। क्लियर है? थोड़ा थोड़ा साइड हट जाता हूं, आप ध्यान से देख लो दोस्तों किस प्रकार ये चीज हमने सॉल्व किया है। ठीक है दोस्तों, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं अगले एग्जांपल की तरफ। थोड़ा सा हार्ड लेवल का बताऊंगा, अभी तो ये बहुत इजी लगा होगा आपको, लेकिन थोड़ा सा और हार्ड लेवल के ऊपर जाएंगे फिर आपको समझ में आएगा और अच्छी तरीके से। ध्यान से देखना, हर चीज आपको आज क्लियर हो जाएगा। और आज के वीडियो देखने के बाद आप कोई भी Square Root को ईजिली निकाल लोगे, इतनी मेरी गारंटी है। तो चलिए एक और एग्जाम्पल आपके लिए करवा लेते हैं यहाँ पे। Let's suppose I am taking one number, जैसे कि यहाँ पे मैं ले रहा हूँ, चलो 576, ठीक है ना, एक नंबर ले रहा हूं मैं 576। तो आपको क्या निकालना है, इस चीज का रूट निकालना है, यानी कि under root of, that is square root of 576, इसका आपको आंसर निकालना है, जो कि मुझे फॉर एग्जांपल नहीं पता है। आपको 576 का Square Root क्या आता है वो आपको याद नहीं है, तो कैसे निकालोगे? जैसा मैं हमेशा बोलता हूं, आपको क्या करना है, हमारा मेथड फॉलो, that is आपको इस तरह से लाइन खींचनी है और जो नंबर है लिख देना, that is 576 लिख दिया आपने। अब यहाँ पे फैक्टर्स जो है निकालने शुरू कर देने। फैक्टर्स कैसे निकालते हैं, अगेन पहला नंबर टू लेते हैं हमेशा, तो टू ले लिया, टू नहीं आता है तो थ्री लेने का, थ्री नहीं आता तो फोर लेने का, आगे आगे बढ़ते रहने का। लेकिन टू ले सकते हैं, क्यों? क्योंकि लास्ट में सिक्स है तो टू से डिवाइड हो सकता है। तो टू, ये फाइव है ना, तो टू टू ज़ा फोर होता है, वन बचेगा इसके पास, वन और सेवन सेवनटीन हो गया, तो टू एट ज़ा सिक्सटीन होता है, वन फिर भी बचा यहाँ पे, वन और सिक्स सिक्सटीन, यानी टू एट ज़ा सिक्सटीन फिर से, यानी कि टू से डिवाइड किया तो टू हंड्रेड एटी एट आया। फिर अगेन टू से डिवाइड कर सकते हो, लास्ट में एट है तो कर सकते हो ना, क्योंकि टू वन ज़ा टू हो जाएगा, टू फोर ज़ा एट हो गया, टू फोर ज़ा एट हो गया, फिर से टू से आप डिवाइड कर सकते हो, फोर है तो, तो टू सेवन ज़ा फोर्टीन हो गया एंड टू टू ज़ा फोर हो गया, सेवेंटी टू आया, फिर से टू से डिवाइड कर सकता हूँ, यस बिल्कुल कर सकता हूँ, टू थ्री ज़ा सिक्स हो गया, वन बचेगा तो वन और टू ट्वेल्व हो गया, यानी कि टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व हो गया। थर्टी सिक्स को भी टू से डिवाइड कर सकता हूँ, टू एटीन ज़ा थर्टी सिक्स होता है, एटीन को टू से डिवाइड कर सकता हूँ, टू नाइन ज़ा एटीन होता है, नाइन को टू से कर सकता हूँ क्या? नहीं कर सकता, तो यहाँ पे अब टू का काम खत्म हो गया। अब आएगा अगला नंबर यानी थ्री, तो थ्री से नाइन डिवाइड हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है। थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन हो गया, थ्री बच रहा है तो थ्री वन ज़ा थ्री हो गया, लास्ट में वन आ गया, तो यहाँ पे रुक जाना है, स्टॉप कर देना है। फिर क्या करना है, स्टॉप करने के बाद क्या करना है, ये ध्यान देने वाली बात है। अब यहां पे आप देखोगे तो जितने भी फैक्टर्स आपको दिख रहे हैं दोस्तों, ठीक है, जितने भी फैक्टर्स आपको ये दिख रहे हैं, इसमें आपको क्या बनाना है, जोड़ियां बनाना है। क्यों जोड़ियां बनाना है, मैं हमेशा बोल रहा हूं, क्योंकि आप निकाल रहे हो Square Root. क्यूब रूट का जब वीडियो लेकर आऊंगा, अभी तो हम Square Root पढ़ रहे हैं, लेकिन आने वाले दिनों में हम क्यूब रूट का भी बनाएंगे। तो क्यूब रूट का जब होता है तो तीन की जोड़ियां बनती है, तीन मतलब तीन नंबर की जोड़ी बनती है, तिकड़ी बोलते हैं ना, ट्रायड, तिकड़ी, तो वो तीन की बनती है। लेकिन अभी क्या निकाल रहे हो, Square Root. तो स्क्वायर का मतलब क्या है, दो, तो Square Root मतलब दो होता है, यानी कि आपको जोड़ी बनानी है। तो जोड़ी कैसे बनाओगे, ये दो नंबर की जोड़ी बन जाएगी, देखो ये जोड़ी बन गई एक, ये टू की एक जोड़ी बन गई, ये टू की एक जोड़ी बन गई, और ये थ्री की भी एक जोड़ी ऑलरेडी बनी हुई है। तो जोड़ी किसकी किसकी बन रही है, लिख दो, किसकी किसकी जोड़ी बन रही है यहाँ पे, आप ध्यान देना, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, किसकी किसकी जोड़ी बन रही है। ये टू की एक जोड़ी है यानी टू लिख दिया, फिर ये टू की एक जोड़ी है यानी मल्टीप्लाई बाय टू लिख दिया, फिर ये टू की एक जोड़ी है फिर मल्टीप्लाई बाय टू लिख दिया, और ये थ्री की एक जोड़ी है यानी मल्टीप्लाई बाय थ्री लिख दिया। हर जोड़ी का एक ही नंबर लिखना है, जिसकी जोड़ी है उसका नाम नंबर लिखना है। तो ये टू की एक जोड़ी थी इसलिए टू लिखा, ये टू की एक जोड़ी थी इसके लिए टू लिखा, ये टू की एक जोड़ी थी इसके लिए टू लिखा, ये थ्री की एक जोड़ी थी इसके लिए एक ही थ्री लिखा। अब ये सब नंबर को आपस में मल्टीप्लाई कर दो, two multiply by two four हो गया, यहाँ तक फोर आ गया, फिर four multiply by two eight हो गया, यहाँ तक एट आ गया, एट मल्टीप्लाई बाय थ्री हो गया ट्वेंटी फोर, यानी कि रूट फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स का जो आंसर है वो है ट्वेंटी फोर। करके देख लेना, निकाल के देख लेना, कैलकुलेटर होगा अगर आपके पास, निकाल के देख लेना, आंसर ट्वेंटी फोर ही आएगा। तो this is the method for calculating any type of square root of any number. Clear है? तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये चीज समझ में आ गया कि 576 का जो रूट आया वो कितना आया, 24 आया, 24 आया। समझ में आ गया दोस्तों, क्लियर है? ओके, तो अब जैसे कि आपको पता है जाते जाते आपको मैं कुछ होमवर्क जरूर से दूंगा, तो होमवर्क भी दे देते हैं आज के लिए। एंड उम्मीद करता हूं कि आप लोग ऐसे टाइप के क्वेश्चंस अगर आपको एग्जाम में पूछेंगे तो आप इजीली उसको निकाल सकते हो, चाहे वो स्कॉलरशिप के एग्जाम हो, ऑप्शंस आपके पूछते हैं, चार ऑप्शंस होते हैं, चारों में से सही जवाब देना पड़ता है, तो आप दे सकते हो। तो चाहे कोई भी कितना भी बड़ा नंबर आए, आपको इसी तरीके से सॉल्व करना है और इसी तरीके से उसको कैलकुलेट करके आपको लिख देना है Square Root. तो उम्मीद करता हूं आप निकाल सकते हो। जाते जाते होमवर्क यहाँ पे दे देता हूं आपके लिए, जो कि है दोस्तों होमवर्क आपके लिए, टुडेज होमवर्क, तो दो तीन चीज का आपको मैं यहाँ पे देने वाला होमवर्क। एक है आपका अंडर रूट ऑफ 676, यानी कि Square Root ऑफ 676 निकालना, ये आपका पहला होमवर्क है। दूसरा होमवर्क जो मैं आपको दे रहा हूं दोस्तों वो है अंडर रूट ऑफ 1764, ये आपको निकालना है। तो दो होमवर्क मैं आपको दे रहा हूं, यानी कि दो Square Root आपको निकालना है। भले ही आप कैलकुलेटर से निकाल सकते हो, लेकिन दोस्तों जो मैंने मेथड सिखाया आप लोगों को, जो मैंने आपको ट्रिक बताया है, वो ट्रिक से आपको आंसर जो है निकाल के दिखाना है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग सॉल्व करेंगे और मैं ये देखना चाहता हूं कि आप लोग इसको फटाफट से सॉल्व करो एंड फटाफट से हमें कमेंट करके दिखाना पहले का कितना Square Root आया, दूसरे का कितना Square Root आया, ऐसे करके कमेंट करना और हम ये देखेंगे, चेक करेंगे कि कितने लोग यहाँ पे सही जवाब दे पाते हैं और कितने लोग यहाँ पे ध्यान देते हैं और टैलेंटेड बच्चे यहाँ पे प्रेजेंट है। ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ हमारा ये जो आज का वीडियो है ये होता है समाप्त। एंड मैं पूरी उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आ, आ गया होगा। ऐसे ही आने वाले दिनों में और भी ऐसे बहुत ही मस्त और अच्छी तरीके से जो मैथ्स ट्रिक्स के बहुत ही हमारे पास अवेलेबल, बहुत सारे इनफाइनाइट तरीके के ट्रिक्स हमारे पास अवेलेबल है दोस्तों। तो हम जितना भी नॉलेज हमारे पास है सब आपको दे देंगे फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बस वक्त की देरी है तो धीरे धीरे करके आएगा, लेकिन आएगा जरूर। तो ध्यान लगा के देखते रहिएगा और प्यार जरूर से दीजिएगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है फाइनली प्लीज हमें बताना है कॉमेंट करके एंड अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है। और अगर आपको ये वीडियो सीरीज या हमारे ट्रिक्स के वीडियो पसंद आ रहे हैं दोस्तों तो प्लीज ये वीडियो को Like कीजिएगा एंड share जरूर कीजिएगा दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट है, हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं तो ये हर एक बच्चे तक पहुंचे, क्योंकि अगर नहीं पहुंचेगा तो हमारा मेहनत दोस्तों वेस्ट हो जाएगा। तो प्लीज उसको वेस्ट मत होने देना, ज्यादा से ज्यादा share करना, चाहे वो कोई भी बच्चा हो, पांचवी छठवीं सातवीं से लेकर दसवीं ग्यारहवीं तक का बच्चा हो, हर एक को ये मेथड पता होना चाहिए। बहुत कम लोग होंगे जिनको पता होगा ऑलरेडी, तो हर एक तक पहुंचा देना ताकि हर एक बच्चा ये ट्रिक सीख के बहुत ही स्मार्ट बन जाए और बहुत ही अच्छे एग्जाम में मार्क्स जो है वो निकाल पाए। क्लियर है? तो फटाफट से वीडियो को Like कर देना, share जरूर से करना एंड चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो, अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को फटाफट से subscribe कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना ताकि जब भी हम लोग कोई वीडियोस को अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.